मैं आपकर अप्ग्रेट करूंगी कि आप आईस्क्रीम स्टिक्स के साथ वॉल हैंगि work में च er मैं आईस्क्रीम स्टिक्स संक् lug tf हैं आप चाहे तो दोनों साइड भी कर सकते हो तो चलिए बॉल हैंगिंग बनाना शुरू करते हैं तो नीचे बेस के लिए हमने फॉर स्टिक्स इस तरीके से रख दी है एकवल डिस्टेंस पर और अब इनके उपर हम इस तरीके से गलू लगा के इस तरीके से पेस्ट कर देंगे यह दूसरी स्टिक्स है इसको भी हम इस तरीके से इस तरीके से हम फॉर स्टिक्स के उपर पेस्ट कर देंगे आप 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 तो इस तरीके से हमने यह थ्री पीसिज प्रिपेर कर लिए हैं अब हम इनको इस तरीके से जोइन कर देंगे जोइन करने के लिए हम यह डोरी का यूज करेंगे तो इसको हम छोटे-छोटे पीसिज में कट कर लेंगे इसी तरीके से हम टू पीस और कट करेंगे अब हम यहां पर ग्लूगन देंगे इसे दोनों पीसी से हमारे इनको हम अटाच कर देंगे इस तरीके से तो अब हम यहाँ पर भी ग्लू लगा देंगे और जो यह डोरियां है इसकी इनको इस तरीके से यहाँ पर अटाच कर देंगे और उपर से इसको अच्छे से लू लगा देंगे अब सबसे उपर के सीरे पर हम यह लटकाने के लिए डोरी से ही कुंडी बना के लगा देंगे पर अटरीके अपर के लिएड़ा बना के लिएड़ा ने से कोव बना ग्राच कर दाचरें आल की यहेजिए तरह पेस्ट कर देंगे, अब यह देखिए यह हमारे पास वाइट कलर की लैस है, इसके हम यह चोटे-चोटे फ्लावर साइन को हमाला लग अलग कट कर लेंगे, इस तरीके से, अब हम इन फ्लावर्स को इस तरीके से रखते हुए यहाँ पेस्ट कर देंगे, तो जो हमारा सेंटर वाला पीस है, इसको हम पूरे पे ही हम फ्लावर्स से इसको भर देंगे, तो देखिए फ्लावर्स हमने यह नीचे जो डोरी लटकी हुई थी उस पर भी हमने दो दो फ्लावर्स चिपका दिये हैं, और हमारा यह पीस बन के रेड़ी है, तो देखिए फ्रेंड्स हमारा प्यारा सा वाल हैंगिंग बन के रेड़ी है, आपको यह पीस कैसा लगा, कुमेंट करके जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, थैंक यू,